Ranbir Kapoor starrer film Shamsheraa ने तीन दिनों में ही तोड़ दिया बॉक्स ऑफिस पर दम। माना जा रहा था कि ये फ़िल्म बॉलीवुड की इस साल की सबसे बड़ी सुपरहिट फ़िल्म साबित होगी, लेकिन जैसे ही ये फ़िल्म रिलीज़ हुई तो सारा पासा उल्टा पड़ गया। आपको बता दें कि shamsheRa के मेकर्स को फ़िल्म से जितनी उम्मीद थी उन सारी उम्मीदों पर पानी फिर गया, क्योंकि Ranbir kapoor स्टारर ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर औंधे मुँह गिरी है। डेढ़ सौ करोड़ की लागत से बनी shamsheRa को लेकर मेकर्स को जितनी बॉक्स ऑफ़िस कमाई की उम्मीद थी, उससे कई गुना बेकार कमाई इस फ़िल्म की हुई है। आपको बता दें कि ये फ़िल्म रिलीज़ होने के पहले ही दिन से काफ़ी खराब प्रदर्शन कर रही है, लेकिन मेकर्स को लग रहा था कि शनिवार और रविवार के दिन फ़िल्म काफ़ी अच्छी कमाई करेगी। रिलीज़ होते ही फ़िल्म ने पहले ही दिन बॉक्स ऑफ़िस पर 10 करोड़ की कमाई की। वहीं मेकर्स को उम्मीद थी कि ये पहले दिन 20 करोड़ की कमाई करेगी। इतनी ठंडी शुरुआत के बाद उम्मीद जताई जा रही थी कि वीकेंड पर यह कुछ कमाल करेगी, मगर Ranbir kapoor की इस फ़िल्म ने सबकी उम्मीदों पर पानी फेर दिया और दूसरे दिन भी फ़िल्म की कमाई महज दस करोड़ रुपए रही। और अगर बात करें रविवार की तो मेकर्स को उम्मीद थी कि इस दिन भी ये बीस करोड़ की कमाई करेगी, लेकिन फ़िल्म ने मात्र ग्यारह करोड़ कमाकर मेकर्स की उम्मीदों पर पानी फेर दिया। वहीं चौथे दिन तक फ़िल्म ने करीब चौंतीस करोड़ रुपए की ही कमाई की है। बहुत सारे फैंस का मानना है कि फ़िल्म का कॉन्सेप्ट काफ़ी आउटडेटेड है। वहीं कुछ लोगों का मानना है कि फ़िल्म के रिलीज़ होते ही पहले दिन फ़िल्म को काफ़ी नेगेटिव रिव्यू मिले। ऐसे में फ़िल्म के मार्केट पर काफ़ी गहरा असर पड़ा। वहीं Ranbir kapoor के डाई हार्ट फैंस को छोड़कर ज़्यादातर लोग फ़िल्म को रिव्यू के बेसिस पर जज कर रहे हैं। ऐसे में फ़िल्म के हालात ऐसे हो गए हैं कि फ़िल्म एक ही हफ़्ते में सिमटती हुई दिख रही है और ऊपर से फ़िल्म का बजट डेढ़ सौ करोड़ रुपए है। ऐसे में shamsheRa के मेकर्स की बस एक ही दुआ रहेगी कि फ़िल्म की कमाई तो दूर की बात है, बस एक बार जैसे तैसे फ़िल्म का बजट रिकवर हो जाए। अब इतनी बड़ी फ़िल्म को डूबते हुए देखकर आपका क्या कहना है? कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर लिखें।